नमस्कार व्यूअर्स, mann sundar शो में देखने को मिले काफ़ी ट्विस्ट एंड टर्न से, जहां पर देखने को मिला कि अब यहां पर दादी सोच रही होती है कि मुझे किसी भी तरह इस लड़की को इस घर से बाहर निकालना है, चाहे मुझे इसके ऊपर कोई भी क्यों ना इल्ज़ाम लगाना पड़े। तो यहाँ पर अग्नि ही दादी को वो मौका दे देती है। अब दादी को मौका मिल जाता है, रुही के ऊपर इल्ज़ाम लगा दिया जाता है, रुही को धक्के मारकर खाली हाथ ही घर से बाहर निकाल दिया जाता है। रुही अपनी माँ की तस्वीर लेकर ही घर से बाहर निकल जाती है। फिर सोच में पड़ जाती है कि अब एक बात तो कंफर्म हो गई है कि कोई इस घर का सदस्य ही है जो मुझे इस घर से निकालना चाहता है। तो अब सोच रही होती कि मुझे जल्द ही उस शख्स तक पहुंचना होगा, मुझे उस शख्स का पर्दाफाश करना होगा, सच्चाई सबके सामने लानी होगी। तो अब देखना काफ़ी दिलचस्प होने वाला है कि क्या समय रहते रुही कर पाएगी अग्नि का पर्दाफाश, क्या यहाँ पर पहुंच जाएगा नहार, क्या रुही को लेकर जाएगा घर के अंदर वापस, जहां पर अब रुही पर आने वाला बहुत ही बड़ा खतरा, जान आने वाली खतरे में।